प्रिय व्यूअर्स, यह SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पाँच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएँगे। हमें आशा है कि यह प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। हाल ही में किस देश में भीम यूपीआई का शुभारंभ किया गया है? नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश या भूटान? सही उत्तर क्या होगा? जल्दी से चुनिए। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। व्याख्या से इसको समझ लेते हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री ने भूटान में अपने समकक्ष के साथ संयुक्त रूप से भीम यूपीआई का शुभारंभ किया है। यह वर्ष 2019 में भारतीय प्रधानमंत्री की भूटान राजकीय यात्रा के दौरान दोनों देशों द्वारा की गई प्रतिबद्धता को पूर्ण करता है। भूटान में भीम यूपीआई के शुभारंभ के साथ दोनों देशों के भुगतान बुनियादी ढांचे को मूल रूप से जोड़ा गया है। इससे प्रत्येक वर्ष की बड़ी संख्या में भारत से भूटान की यात्रा करने वाले पर्यटकों तथा व्यापारियों को लाभ होगा। भारत के पड़ोसी देशों में भूटान अपने क्यूआर परिनियोजन के लिए यूपीआई मानकों को अपनाने वाला तथा भीम ऐप के माध्यम से मोबाइल आधारित भुगतान स्वीकार करने वाला पहला देश है और इसीलिए विकल्प डी इसका सही उत्तर था। बढ़ते हैं आज के अपने दूसरे प्रश्न की ओर। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत में यह पक्षी राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश तथा गुजरात राज्यों में पाया जाता है। यह राजस्थान का राजकीय पक्षी है, जिसे राज्य में गोडावण के नाम से भी जाना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में इसे सुभेद्य श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन, उपरोक्त सभी। क्या होगा इसका सही उत्तर? ऑप्शन ए। व्याख्या से इसको समझ लेते हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाने वाला एक विशाल पक्षी है, जो भारतीय उपमहाद्वीप के लिए स्थानिक है। यह मध्य एवं पश्चिमी भारत तथा पूर्वी पाकिस्तान में भी पाया जाता है। यह शुष्क तथा अर्ध शुष्क घास के मैदान, कांटेदार झाड़ियों वाले खुले प्रदेश, कृषि के साथ लंबी घास वाले क्षेत्रों में सर्वाधिक पाया जाता है। भारत में ये पक्षी राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश तथा गुजरात राज्यों में पाया जाता है। इसे भारत में सोन चिरैया तथा राजस्थान में गोडावण के नाम से जाना जाता है। यह राजस्थान का राजकीय पक्षी है। यह विश्व की उड़ने वाली विशाल पक्षी प्रजातियों में से एक है। इनके निवास के शरण तथा अवैध शिकार के कारण इनके जीवन को खतरा बना हुआ है। इसे भारतीय वन्यजीव अधिनियम उन्नीस की अनुसूची एक के तहत संरक्षित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में इसे गंभीर संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को संरक्षित करने के लिए मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान जैसलमेर में प्रयास किए जा रहे हैं। इसके संरक्षण हेतु वर्ष 1981 मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में करेरा वन्यजीव अभयारण्य की स्थापना की गई थी। साथ ही पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने इसके संरक्षण के लिए भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून के साथ मिलकर एक कार्यक्रम शुरू किया है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही हैं और जबकि कथन तीन गलत था और इसीलिए इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव की तिथि का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा, जबकि उपाध्यक्ष के चुनाव तिथि का निर्धारण अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। संविधान में लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव के संबंध कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव आयोजन का निर्धारण करने की शक्ति राज्य विधायिकाओं को दी गई है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन, उपयुक्त सभी। क्या होगा इसका सही उत्तर? जल्दी से बताइए। ऑप्शन डी। व्याख्या से इसको थोड़ा समझ लेते हैं। अनुच्छेद तिरानवे में लोकसभा तथा अनुच्छेद 178 में राज्य विधानसभाओं के लिए यथासंभव अपने सदस्यों में से अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष के चयन का प्रावधान किया गया है। इन चुनावों के संबंध संविधान में कोई समय सीमा निर्धारण तथा प्रक्रिया निर्दिष्ट नहीं की गई है। चुनाव के आयोजन का निर्धारण करने की शक्ति विधायिकाओं को दी गई है। लोकसभा या राज्य विधानसभाओं में अध्यक्ष के चुनाव के लिए तिथि का निर्धारण राष्ट्रपति या राज्यपाल करते हैं, जबकि उपाध्यक्ष के चुनाव की तिथि अध्यक्ष द्वारा तय की जाती है। संबंधित सदन के सांसद या विधायक अपने में से किसी एक को चुनने के लिए मतदान करते हैं। गौरतलब है कि हरियाणा एवं उत्तर प्रदेश अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष के कार्यालयों के चुनाव कराने के लिए एक समय सीमा निर्दिष्ट करते हैं। संविधान में यह प्रावधान है कि अध्यक्ष का पद कभी भी रिक्त नहीं होना चाहिए, इसलिए मृत्यु या इस्तीफे की स्थिति को छोड़कर वह अगले सदन की शुरुआत तक पद पर बना रहता है। अध्यक्ष सदन की कार्यवाही तथा संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। उपाध्यक्ष का पद अध्यक्ष से स्वतंत्र होता है, उसके अधीनस्थ नहीं, क्योंकि दोनों सदनों में उपाध्यक्ष का चयन सदन के सदस्यों से ही किया जाता है। अध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन की अध्यक्षता करने के अतिरिक्त उपाध्यक्ष संसद के अंदर तथा बाहर समितियों की अध्यक्षता करता है। इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन ठीक है और इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी। आज के अपने चौथे प्रश्न को देख लेते हैं। देश का पहला निजी एलएनजी सुविधा संयंत्र स्थापित किया गया है। लेह, नागपुर, अहमदाबाद या इंदौर।
सही उत्तर है नागपुर। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री ने नागपुर में देश के पहले निजी एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन किया है। एलएनजी प्राकृतिक गैस है जो मुख्य रूप से मीथेन तथा कुछ मात्रा में एथेन का मिश्रण होता है। आसान भंडारण तथा परिवहन के लिए इसका द्रवीकरण किया जाता है। तरलीकृत प्राकृतिक गैस को जब शून्य से दो सौ उनसठ डिग्री फ़ारेनहाइट तक ठंडा किया जाता है तो यह एक स्पष्ट, रंगहीन, गंधहीन तरल बन जाती है। सीएनजी की तुलना में एलएनजी का आयतन कम होता है। यह गंधहीन, रंगहीन, गैर विषाक्त और गैर संक्षारक गैस है। एलएनजी का उत्पादन हाइड्रोकार्बन से किया जाता है, जिसमें मीथेन, ईथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन जैसे हाइड्रोकार्बन उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला होती है। विश्व की अधिकांश एलएनजी आपूर्ति बड़े प्राकृतिक गैस भंडारण वाले देशों से होती है। इस प्रकार विकल्प बी इसका सही उत्तर था। बढ़ते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न की ओर। राइट टू रिपेयर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस आंदोलन का उद्देश्य कंपनियों द्वारा उपभोक्ताओं को इलेक्ट्रॉनिक्स तथा अन्य उत्पादों के स्पेयर पार्ट्स, उपकरणों तथा इनको ठीक करने से संबंधित आवश्यक जानकारी उपलब्ध कराना है। इससे इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों के जीवन काल में वृद्धि के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स कचरे की वृद्धि को रोकने में मदद मिलेगी। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। क्या होगा इसका सही उत्तर? ऑप्शन सी। व्याख्या को देख लेते हैं। राइट टू रिपेयर आंदोलन के माध्यम से विश्व भर के कार्यकर्ता एवं संगठन उपभोक्ताओं को अपने इलेक्ट्रॉनिक्स तथा अन्य उत्पादों की मरम्मत करने में सक्षम होने के अधिकार की वकालत करते रहे हैं। इस आंदोलन का प्रारंभ 1950 के दशक में कंप्यूटर युग की शुरुआत के बाद हुआ था। इसका लक्ष्य कंपनियों द्वारा उपभोक्ताओं तथा अन्य उत्पादों के स्पेयर पार्ट्स, उपकरणों तथा इनको ठीक करने से संबंधित आवश्यक जानकारी उपलब्ध करवाना है। इससे इन उत्पादों के जीवन काल में वृद्धि के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स कचरे की वृद्धि को रोकने में मदद मिलेगी। एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन तथा टेस्ला जैसी बड़ी कंपनियां मरम्मत के अधिकार का विरोध करती रही हैं। उनका मत है कि अपनी बौद्धिक संपदा उपभोक्ताओं या शौकिया मरम्मत करने वाले किसी तीसरे पक्ष को प्रदान करने से उनका शोषण हो जाता है तथा उनके उपकरणों की विश्वसनीयता व सुरक्षा प्रभावित हो सकती है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है और इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी।